अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel. Viewers, आज हम बनाएंगे घर पर desi ghee. और desi ghee हमने कैसे बनाया है वो भी मैं आपको बताऊंगी, मैंने क्या टिप्स एंड ट्रिक यूज़ की है वो भी मैं बताऊंगी और बहुत ही इजी तरीके से बनाया है। मैंने घर पर बहुत सारी malai जमा कर रखी थी, फ्रीज़र में मैंने डब्बे में स्टोर करके रखा हुआ था। उसके बाद जब बहुत ज़्यादा मिकदार में malai मेरे पास जमा हो गई तो मैंने इनको सात से आठ आठ घंटे के लिए मैंने बाहर रख दिया था। ये जो जमी हुई malai थी वो पिघल गई थी और फिर मैंने इसको एक इसी कढ़ाई में मैंने पिघला लिया था चूल्हे पर रख कर और नीम गरम कर लिया था। फिर मैंने इसमें दही शामिल करके इसकी दही जमा ली थी। अब ये देखिए दही बहुत अच्छे से ये बन चुकी है और इसके बाद मैं अब इसमें से makhan निकालूंगी। makhan कैसे निकालूंगी? ए, अच्छा, ये जो कढ़ाई में जो दही मैंने जमाई है malai की, ये ठंडा है, ठीक है। मुझे टाइम नहीं मिल रहा था तो ये दो दिन तक फ्रिज में ही रखा हुआ था मैंने। इसके बाद देखिए मैं इसमें पानी जो है वो नॉर्मल पानी लूँगी, ठंडा पानी नहीं लूँगी, क्योंकि ये जो दही है वो malai की जो दही जमाई है ये ठंडा है और पानी मैं नॉर्मल लूँगी। तो इससे क्या होगा कि makhan इजीली अलग हो जाएगा। अगर आप पानी भी ठंडा ले लेंगी ना तो ये makhan अलग नहीं होगा, बहुत ही मुश्किल हो जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा टाइम तक ये मशीन आपको चलानी पड़ेगी। तो इसलिए मैं पानी नॉर्मल लूँगी। ये है इसकी पहली ट्रिक। अब ये देखिए मैंने कुछ मिकदार में थोड़ा थोड़ी सी मिकदार में मैंने इसमें दही ले लिया, इसमें मैंने पानी ऐड कर लिया नॉर्मल हिसाब में, ना बहुत कम ना बहुत ज़्यादा। अब मैंने इसको देखिए मशीन मैंने ऑन कर ली है। अब जब मशीन थोड़ी स्लो होने लगी ना तो बस समझ जाए कि makhan इसमें अलग हो चुका है। जब भी मशीन की जो स्पीड है वो स्लो हो गई है। तो अब ये देखिए मैं पूरा मैं इसमें से निकालूंगी नहीं, बल्कि मैं जग में से सारा मैं ये बड़ी बड़ा सा एक पतीला मैंने रख लिया है, इसमें मैंने कन्वर्ट कर लिया है। अब मैं ये दूसरी बार डालूँगी, ये देखिए अब मैं इसमें पानी शामिल कर दूँगी। इसके बाद मैं वही प्रोसेस फिर से करूँगी। ये देखिए सारा makhan मैंने निकाल लिया है, इसमें लस्सी भी साथ में है। अब क्या करना है नेक्स्ट स्टेप, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट टिप मैंने आपको बता दी। सेकंड टिप जो है वो ये है कि ये देखिए बर्फ़ की बोतल है जो मैंने फ्रीज़र से निकाली है, ये दो बोतलें मैं इसमें रख दूँगी। ये देखिए ये बर्फ़ की बोतलें हैं, ठीक है। तो अब ये दो बोतलें जब मैंने रख दी इसमें तो ये सारा makhan जो है ना बहुत टाइटली एक दूसरे मतलब makhan आपस में बिल्कुल जुड़ जाएगा और लस्सी अलग हो जाएगी। ये देखिए कुछ देर के बाद मैंने दो बोतलें मज़ीद और ऊपर डाल ली थी ताकि बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाए ये जो दही और makhan और लस्सी मुझे मिला है। इस तरह क्या होता है जब बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है ये तो makhan एक आपस में चिपकने लग जाता है और लस्सी अलग हो जाती है बहुत ईज़िली। तो हमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती। इसके जब हम गोले बनाएंगे ना तो बहुत ईजी ईज़िली गोले बन जाएंगे और लस्सी बहुत ईज़िली अलग हो जाएगी। ये देखिए ये बोतल है, इसमें ये बर्फ़ की बोतल थी, ये मैं इसी में रहने दूँगी। अब मैं इसके बड़े बड़े गोले बना लूँगी और अलग से ये प्लास्टिक के प्याले में रखती जाऊँगी।
ये देखिए, देख सकते हैं कितना अच्छा ये मक्खन बना हुआ है। अब हम शुरू करते हैं। ये देखिए, इस तरह से आपने हैंड बहुत अच्छे से वॉश कर लेना है। ये देखिए, इस तरह से आपने ये उठाना है और इस तरह से इसके गोले बनाने हैं। इसमें से बहुत अच्छे से ये लस्सी निकाल लेनी है। ये देखिए, दबा दबा कर ऐसे निकाल लेना है इसको। इसमें पानी बिल्कुल नहीं छोड़ना आपने, बिल्कुल बहुत अच्छे से निकालना है। ये देखिए, जिस तरह से मैं कर रही हूँ। इसका फ़ायदा ये होगा कि जब हम मक्खन को घी में कन्वर्ट करेंगे, मतलब इस मक्खन को पका कर घी बनाएंगे, तो इसमें लस्सी बहुत कम मिकदार में जो रिमेनिंग होगा पतीले में, वो बहुत कम मिकदार में होगा। ये देखिए, इसी तरह से जल्दी जल्दी मैंने ये सारे गोले बना लिए हैं मक्खन के। ये देखिए, घर का बना हुआ खालिस मक्खन जो दिखने में कितना खूबसूरत और टेस्ट में तो बहुत ही जायकेदार है। देखिए, अब हम एक खुला पतीला ले लेंगे और इसमें ये मक्खन डाल देंगे ताकि हाँ ये पका कर घी बना लें हम। अच्छा, इस मक्खन को मैंने फ्रिज में रख दिया था तो ये इसलिए जम चुका है और इसको अब हम अलग करेंगे। देखें इस तरह से, बहुत ही इजी प्रोसेस है, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें। आप लोग भी अपने घर में इसी तरह बहुत इजी तरीके से बना सकते हैं। देखिए कितना साफ़ और शफ़ाफ़ मक्खन है ये, ज़रा भी इसमें कचरा या कोई डस्ट या इसका कलर डल नहीं है। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है ये, मुझे तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा, लग रहा है। ये देखिए, अब ये देखिए आहिस्ता आहिस्ता ये पिघल जाएगा। अच्छा, आपने इसको स्लो फ्लेम पे ही बनाना है। अगर आपने थोड़ा सा मीडियम फ्लेम रखना है तो साथ में आपने चमचा भी चलाते जा, जाना है, वरना ये नीचे से लग जाएगा और जलना शुरू हो जाएगा। तो आपने जब ये पिघल जाए तो इसके बाद आपने फ्लेम को बहुत ही लो कर लेना है। ये देखिए, ये ऊपर झाग जो बन रहा है ना, ये पकते पकते ये झाग भी ख़त्म होने लगेगा और ये देखो ऑयल ऊपर आने लगेगा और लस्सी का जो भी रिमेनिंग होगा वो नीचे रह जाएगा। अच्छा, लस्सी हमें जो इसमें रिमेनिंग जो नीचे इसकी सरफेस पे आ जाएगा वो हमें जलाना नहीं है, वरना जो घी का जो जायका है वो भी ख़राब होगा और जले हुए की स्मेल आने लगेगी। और इसका कलर आपने इसी तरह रखना है, गोल्डन सा कलर रखना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, वरना उसका टेस्ट भी ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए, ये नीचे जो रिमेनिंग लस्सी रह गई थी वो ये देखिए, मैंने इसको जलाया नहीं है, इसको इसी कलर में रहने देना, ना इसने इसको आपने दबाना है। अगर आप दबाएंगे ना इसको चमचे से कि थोड़ा ऑयल और निकल जाए तो क्या होगा, इसमें से पानी निकल आएगा। तो आपने इसको दबाना नहीं है, बस छलनी में छान कर ऐसे अलग कर लेना, अलग से पैन में। और यही पैन उठाकर मैंने दोबारा से चूल्हे पे रख दिया है। अब इसको मैं थोड़ी देर पकाऊंगी। ये जो ऊपर झाग है ना हल्का हल्का सा, इसको बस मुझे ख़त्म करना है। बहुत ही लो फ्लेम पे पकाया मैंने, कुछ देर तक, दस मिनट तक पकाया है। अब ये देखिए मैं इसको दोबारा से छलनी में छान रही हूँ। वैसे तो ये बिल्कुल साफ़ था, लेकिन मैं बस एहतियातन इसको छान रही हूँ। और जो नीचे हल्का हल्का सा कुछ ये देखिए रिमेनिंग इसका बचा है, ये बस हम नहीं डालेंगे। ये देखिए कितना खूबसूरत ये देखिए इसका कलर देखिए कितना खूबसूरत आया है। और घर का बना हुआ तो desi ghee बहुत ही अच्छा होता है। तो ये देखिए ये हमें मिल चुका है desi ghee. अब हम इसको साइड पर रख देंगे ताकि ठंडा हो जाए। देखें ये ठंडा हो चुका है, बहुत ही नीम सा गर्म है। तो अब हम इसको एक साफ़ सुथरे कंटेनर में डाल देंगे। ये देखिए मेरे पास ये एक स्टील की बाल्टी है जिसमें मैं आमतौर पर ये घी वगैरह ही स्टोर करके रखती हूँ। ये देखिए मैं अब इसमें इसको डाल दूँगी। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को मेरी वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल जाए। घी हमने बाल्टी में डाल लिया है और थोड़ा सा बाल्टी पे साइड पे लग गया था तो मैं कपड़े से साफ़ कर दूँगी। देखिए हर चीज़ साफ़ सुथरी हो तो प्रेजेंटेशन भी बहुत अच्छी होती है। और ये देखिए खूबसूरत सा घी बन चुका है, कलर कितना खूबसूरत आया है। कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसे लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।